So hello guys, this is Vanix and आज के वीडियो में अपन बात करने वाले कवर के बारे में, क्योंकि बहुत सारे बंदे ओपन में जाने की वजह से मर जाते एंड उनको सीखना है कि कवर टू कवर फाइट कैसे ली जाती है, कवर इफेक्टिवली CloseRange में कैसे यूज किया जाता है। तो इस वीडियो में मैं वही समझाने वाला हूँ टिप्स एंड एग्जाम्पल के साथ कि कैसे तुम लोग CloseRange में कवर का यूज इफेक्टिवली कर सकते हो एंड कवर टू कवर के कुछ मिस्टेक्स भी बताने वाला हूँ जो करने से तुम्हारा CloseRange इंप्रूव नहीं होने वाला है, लेकिन अगर तुमने वो मिस्टेक्स अवॉइड की तो तुम्हारा CloseRange एकदम नेक्स्ट लेवल इंप्रूव होगा without doing any drill. So करते वीडियो को शुरू, आ जाओ। सो गाइस, सबसे पहली टिप है जॉयस्टिक पे तुम्हारा कंट्रोल होना चाहिए। तो मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जब भी तुम कवर टू कवर फाइट की बात करते हो तो तुम्हें वहां पे एकदम क्विकली वन सेकंड के अंदर मूवमेंट देनी होती है एंड अगर तुम्हारा जॉयस्टिक पे कंट्रोल नहीं रहा तो वो मूवमेंट तुम नहीं दे पाओगे। तो अगर एग्जांपल की बात करें तो जैसे ही एनिमी एंड तुम ओपन में आके एक दूसरे को स्पॉट करते हो तो एनिमी तुम्हें मारने की कोशिश करता है फायर करके एंड तुम्हें वन सेकंड के अंदर कवर में जाना पड़ता है। तो वहां पे क्विक मूवमेंट चाहिए होती है। अगर तुम्हारा तुम्हारे जॉयस्टिक पे कंट्रोल नहीं होगा तो तुम वो मूवमेंट नहीं दे पाओगे। एंड जब भी एनिमी तुम पे रश कर रहा होता है एंड तुम कवर के पीछे होते हो तो तुम्हें कवर में वन साइड मूवमेंट देते हुए एनिमी को ओपन में लाना है एंड उसको हेड दे के मारना होता है। तो वो मूवमेंट भी तुम नहीं दे पाओगे अगर तुम्हारा तुम्हारे जॉयस्टिक पे कंट्रोल नहीं होगा तो। तो हम लोगों को ये तो समझ में आ गया कि जॉयस्टिक पे कंट्रोल होना चाहिए, लेकिन क्या करें जिससे जॉयस्टिक पे कंट्रोल आ जाए उसके बारे में बात करते हैं। तो जॉयस्टिक पे कंट्रोल आना मतलब क्या कि तुम्हारे जॉयस्टिक की जो साइज एंड प्लेसमेंट है वो अगर तुम्हारे हाथ को सूट करती है तो तुम्हारे तुम्हारे जॉयस्टिक पे कंट्रोल है। लेकिन अगर तुमने कंट्रोल कहीं से कॉपी किया है, जॉयस्टिक की साइज अलग है, तुम्हें सूट नहीं करती है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स है तुम्हें जॉयस्टिक के रिलेटेड, तो वो तुम्हें सूट नहीं कर रही है। तो इसका सोल्यूशन एक ही है कि मैंने रिसेंटली वीडियो बनाया था जिसमें मैंने डिटेल में बताया था कि तुम कैसे कम से कम टाइम में, मतलब कुछ मिनटों में अपने जॉयस्टिक की बेस्ट साइज एंड प्लेसमेंट अपने हिसाब से फाइंड कर सकते हो। सो गाइस, अपनी सेकंड टिप है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड जिससे तुम्हारी कवर टू कवर फाइट बहुत ज़्यादा इंप्रूव होने वाली है, वो है कि तुम्हें हमेशा डिफेंसिव खेलना है। अभी डिफेंसिव का मतलब क्या है कि तुम्हें सोच समझ के खेलना है। ऐसा नहीं कि भाई कवर है, एनिमी रश कर रहे हैं तुम पे ओपन में, तुम्हारे पास कवर है फिर भी तुम कवर छोड़ के ओपन में जाके उसके साथ जिगल फाइट ले रहे हो, ऐसा नहीं करना है। वहां पे तुम्हें वेट करना है, एनिमी को तुम पे रश करने देना है एंड तुम्हें बिना कवर छोड़े कवर के अराउंड मूवमेंट देना है, मतलब कवर के लेफ्ट में राइट में तुम अलग अलग मूवमेंट देके उसको मारने का ट्राई करना है। इनफैक्ट कि तुम्हें कवर बिल्कुल नहीं छोड़ना है, जैसे कि तुम स्क्रीन पे देख सकते हो एग्जाम्पल। तो ये जो टिप है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि तुम्हें हमेशा कवर का यूज़ करना है। अभी ये तुम्हें प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तुम ये प्रैक्टिस कहाँ पे कर सकते हो, आजकल फोकट में रूम मिल रहे हैं तो वहाँ पे तुम उन रूम का यूज़ करके वन वी वन खेल सकते हो तगड़े बंदों के अगेंस्ट एंड वहाँ पे जानबूझ के तुम्हें कवर का यूज़ करना है, सिर्फ कवर टू कवर खेलना है, जिससे तुम्हारी मसल मेमोरी ईजिली बन जाएगी।
सो गाइस अब कुछ मिस्टेक्स के बारे में बात करते हैं जो कि तुम करते हो जब भी बात आती है कवर टू कवर फाइट की। तो सबसे पहली मिस्टेक है जिगल। जब भी तुम कवर टू कवर फाइट लेते हो, कवर का यूज करते हो, तो तुम्हें कवर के पीछे रहते हुए जिगल कभी भी नहीं करना है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जैसे ही एनिमी तुम पे रश करेगा ओपन में एंड तुम कवर के पीछे होगे एंड जैसे ही तुम जिगल देना स्टार्ट करोगे, तुम्हारा आधा जिगल कवर में जाएगा, आधा जिगल बाहर आएगा कवर से। एंड जो सामने वाला एनिमी है वो कवर पे तो नहीं मार रहा होगा, उसने क्रॉस हेयर कवर के साइड में रखा हुआ होगा एंड वो फायर कर रहा होगा। एंड जैसे ही तुम्हारा जिगल कवर के अंदर जाएगा आधा, एंड उसके बाद जैसे ही वो बाहर आएगा तो वो जो सामने वाला एनिमी है वो जो बुलेट्स मार रहा है वो तुम्हें टनाटन चिपकेंगे एंड तुम डेड। तो ये सब चीज़ें आपको नहीं करना है। तो करना क्या है, तुम्हें वन साइड मूवमेंट हमेशा यूज करना है। जब भी तुम कवर टू कवर फाइट लेते हो तुम्हें हमेशा नॉर्मल मूवमेंट्स लेनी है, जैसे कि वन साइड। तो अब तुम बोलोगे कि भाई जिगल यूज करना है कि नहीं? जिगल यूज करना है, लेकिन जब एनिमी एंड तुम कवर छोड़ के बाहर आ जाते हो, कवर के पास ही लेकिन कवर छोड़ के आ जाते हो बाहर, तब तुम्हें जिगल यूज करना है, क्योंकि तुम दोनों ही ओपन में हो। सो गाइस अपनी सेकंड मिस्टेक है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसकी वजह से तुम्हारा कवर टू कवर फाइट बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा, वो है कि तुम्हें हमेशा जो अपना क्रॉस हेयर है वो एनिमी के हेड पे रखना है। अभी ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि कवर टू कवर फाइट में जैसे ही बंदा बाहर आता है एंड तुरंत अंदर चला जाता है, तो तुम्हारे पास बहुत ज़्यादा कम टाइम होता है एनिमी को मारने का। तो वहाँ पे अगर तुम्हारा एम हेड पे नहीं होगा तो तुम अगर वहाँ पे उसको बॉडी मारोगे तो उसको इतना अच्छा खासा डैमेज नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर तुम्हारा एम हेड पे होगा एंड उसको एक हेड लगेगा फिर वो कवर के अंदर जाएगा, तो तुम इजीली रश कर सकते हो क्योंकि उसका एचपी बहुत ज़्यादा लो होगा। तो हमेशा कवर टू कवर फाइट में अपना जो एम है वो हेड लेवल पे होना चाहिए, ये मेक श्योर करना है। सो गाइस अब बात करते हैं लास्ट टिप के बारे में। अगर तुम हमेशा कवर टू कवर खेलते हो एंड वहां पे मरते हो तो इसके पीछे का रीजन ये हो सकता है, एंड अगर ये हुआ तो तुम इसको रिलेट हंड्रेड परसेंट करोगे। तो मिस्टेक क्या है कि जब भी तुम कवर के पीछे रहते हो एंड तुम्हें दिख रहा है कि सामने वाला एनिमी तुम पे रश कर रहा है, तो तुम वहां पे कोई भी मूवमेंट नहीं देते हो, जॉयस्टिक छोड़े हुए होते हो, एक जगह पे खड़े हुए होते हो। तो अगर तुम ऐसा करते हो तो जैसे ही बंदा तुम्हारे सामने आएगा फिर तुम मूवमेंट देना स्टार्ट करोगे, तो वहां पे चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते कि तुम गलत मूवमेंट दोगे या फिर तुमसे जॉयस्टिक छूट जाएगा। ऐसा बहुत कुछ हो सकता है। तो तुम्हें हमेशा जब भी तुम कवर के पीछे रहते हो तुम्हें अपना जॉयस्टिक हिलाते रहना है। चाहे तुम एक जगह पे एकदम फास्ट जिगल कर सकते हो या फिर लॉन्ग जिगल, जितनी कवर की लेंथ है उतना कर सकते हो, लेकिन तुम्हें जॉयस्टिक हमेशा हिलाते रहना है। इसके पीछे का रीजन ये है कि जैसे ही बंदा तुम पे रश करेगा, तुम्हारे पास आएगा, तुम क्विकली मूवमेंट दे सकते हो क्योंकि जॉयस्टिक तुम्हारे अंगूठे पे ही है, मतलब तुम्हारे हाथ में ही है। एंड एक खास टिप, अगर तुम कवर के पीछे खड़े हुए हो, जॉयस्टिक छोड़े हुए हो, तो सब लोग उसको कैंपर बोलते हैं।